दोस्तों लेके आँ हो आपके लिए Google Drive का Beginners to Advanced Tutorial जिसमें मैं Google Drive को डीटेल में समझाने हो लाओ यानि कि Google Drive क्या होता है कैसे इस्तमाल करते है और क्यों इस्तमाल करते है ये भी मैं आपको बताने हो लाओ क्योंकि Google Drive में हम directly file लोगों के साथ share कर सकते है उसे share कैसे किया जाता है direct download link हम कैसे create कर सकते है या Google Drive में file भी hide कर सकते है या कोई image की उपर का जो text है वो directly read करके Google Drive में उसे convert कर सकते है directly text format में तो वो सारी चीज़े अगर आपको जानने है तो ये Google Drive का complete tutorial देखना है complete technology channel पे complete Google Drive का tutorial में लेके आया हो क्योंकि यहां पे मैंने सारे features और कोशिश की दोस्तों तो चलिए video शूर करते है मैं Satish complete technology channel में आप सब का स्वागत करता हूँ let's begin तो दोस्तों जैसे कि मैं इंट्रो पार्ट में आपसे का कि हम Google Drive का basic to advanced tutorial देखने वाले तो सबसे पहले desktop की उपर Google Drive कैसे access करते हैं यह हम देखने वाले तो सबसे पहले मैंने मेरा Gmail account login कर लिया है आप एक Gmail account बना लो यहां पे आप देख सकते हैं right corner में मेरा Gmail account login है जब आप Gmail account login करोगे तो कुछ इस तरह की window आ जाएगी और यहां पे आपको कुछ options दिखाए देंगे जहां पे आपको Google Apps करके नाम मिल रहा है और इन options पे आपको क्लिक करना है मैं focus करके दिखा रहा हूँ इन options पे क्लिक करते ही आपको यहां पे नीचे drive करके आपको एक Google Drive का application मिल जाता है जिस पे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह की screen आ जाएगे पहली बार अगर आप Google Drive विजिट कर रहे है अब तक आपने एक भी फाइल Google Drive पे अपलोड नहीं किया है तो a place for all of your files करके यहां पे लिग क्या रहे कितनी जिबी फाइल आप रख सकते हैं Google Drive में आप 15 जिबी तक फाइल रख सकते हैं बिलकुल फ्री में हाँ इसके अलावा यहां पे उन्होंने option दिया है buy storage जो कि आप यहां पे सस्ते में storage buy कर सकते हैं सबसे पहले तो मैं आपको बताओ इस पर फाइल कैसे हम अपलोड करते हैं तो यहां पे आपको option दिया गया है left side में new options तो new options पे जब आप क्लिक करोगे तो यहां पे पूछेगा कि आपको फोल्डर बनाना है तो मैं क्या करना चाहता हूँ सबसे पहले एक फोल्डर बना हूँ क्योंकि आप जो फाइल बना होगे आप और ऑर्गनेज रखोगे तो अच्छा रहेगा आपके लिए तो आप यहापे सबसे पहले folder बनाओगे तो यहापे new पे क्लिक करने का बाद folder पे क्लिक करो यहापे आएगा folder का नाम तो मैं यहापे रखना चाहता हूँ my IMP files तो आप यहापे आपकी कोई IMP files रखना चाहते आप रखेंगे तो अच्छा रहेगा जैसे कि आप अपने आधर कार्ड पैन कार्ड के स्कान कर यहापे रख सकते यहापे रख सकते यहीं बोट सरे अलग लग document स्कूल के documents हो सकते आपके IMP documents सारे के सारे property documents वकर आप यहापे रख सकते इम IMP में प्रेट करें रियों प्रेंखें वाग उसके अल रायग देख मे इस तरह सब्सक्राइब करके पीसब्स के अब आप इस देख साइट मेरा हुए फोल्डर कि अब उडिट छोड़ा बनाया था है केंसे modify file size किया है, इसमें कोई file अमने डाली नहीं है इस folder में, तो आपको यहां पे size में कुछ नहीं आ रहा है और इस folder को content owner को होने, मैं ही हूँ क्योंकि किसी ने मेरे साथ ये folder नहीं share किया अगर आपको किसी ने folder share किया होगा ये तो यहां पे उस owner का नाम आ जाता है तो फिलाल तो आपको यहां पर यह चीज़े मिल गई है लेकिन मैं फिर से ग्रीड वियो कर देता हूँ अब इस फोल्डर में मुझे फाइल रखनी है हमें फाइल अपलोड करना सीखना है एपीप्स फाइल फॉल्डर तो बना लिए आमने न्यू में जाकर यहां पर फोल्डर क्रिएट करना होता है वो तो कर लिए अब माई Fाइल नाम का फॉल्डर दिखाए दे ए रहा हैमाई IMP Fाइल narrative folder फाइल अप्लोड यह option चूज़ करो तो फाइल अप्लोड option चूज़ करने के बाद यहाँ पर कुछ फाइल्स यह दिखिए और यह आपके बस तभी आएगी जब OPERA ब्रावजर आप यूज कर रहे हो तो इस तरह की clipboard की फाइल भी हा जाती है आपके सामने कि अभी अभी अपने clipboard में कुण कुण सी फाइल ली थी मुझे यह फाइल ली चीए Show all files में क्लिक करूँगा और यहाँ पर देखिए मेरे सारी files दिखाए देगी मैं जिस folder में जाना चाता हूँ उसमें जा सकता हूँ अफिलार मैं download folder से Microsoft Excel chapters करके यह वाला PDF file में ले रहा हूँ इसे open कर रहा हूँ जैसे मैंने इसे open कर लिए यह PDF file यह पर आ चुका है क्या बात है और इसपे क्लिक करोगे आप और इसे आप लीस्ट वी में करोगे तो इसके बारे में पूरी जैसे मैंने आपको बताया था कि अपलोड कभी हुआ है और फाइल की साइज क्या है वगरा वगरा यहां पर मिल जाता है ठीक है अपने यह पहली फाइल अपलोड कर ली है और यहां पर आप देख सकते कि storage में यहां पर चालू हो गया भरना तो 15GB तक प्री है देरे देरे वो बढ़ते जाएगा लेकिन 15GB मतलब बहुत सारी फाइल आप यहां पर रख सकते है अब मैंने यह PDF रखी है आप अपने बहुत सारे scan documents सारी चीज़ यहां पर रख सकते है फाइल अपलोड करना आपने सीख लिया अब फाइल cabbage अपलोड ने के बाद यह अपलोड़ अपलोड फाइल अपके मेरे कलीक के साथ share करनी है या मेरे कस्टमर के साथ share करनी है आपने कोई ppt upload किया है यहाँ पर तो ppt आपको उसको देखाना है suppose तो आप क्या करोगे उसे share कैसे करोगे तो इसके पर आप right click करोगे और right click करने के बाद यहाँ पर एक option पर click करोगा जैसे मैं share करोगा यह डाइला बॉक्स आएगा यहाँ पर आ रहाँ share with people and groups धान से पढ़िए का अब यहाँ पर जिनका भी email id आप लिखोगे जैसे मैं यहाँ पर अलग email id लिखे तो वो सभी लोग यहाँ पर फाइल को एकसेस कर सकते उनको एक mail इस फाइल में वो एडिट कर सकता है मतलब यहाँ पर कोई word document excel document है फिलाल यह तो pdf है लेकिन word excel document है उसमें वो edit कर सकता है क्योंकि उसका रोल क्या रखा है मैंने आपर देखिए एडिटर रोल है automatic editor आ रहा है हम इसे viewer रोल कर देंगे पास तो यह file देख सकता है हमारे पास 3 है एक commenter यह आगि इस फाइल केवारे में comment रहे कर सकता है बस आपके इस file के लीशuh main thing इस content को जीक्रस का ने और यह comment कर सकता है वो edit ने कर सकता है Viewer में वो देख सकता है और एडिटर में वो एडिट कर सकता है वीवर में वो खाली देख सकता है फाइल को याद रखिए तो आप को जिसके साथ ये फाइल शेयर करनी है उसको कौन से राइड देने है वो आपके उपर रहता है तो आप यहाँ पर धेर सारे email id और लिख सकते हैं जैसे मैं यहाँ पर एक email id लिखा है तो इसको जो email जाएगा उसमें क्या subject होना चाहिए hello kindly check this file and let me know about this और यहाँ पर मैं send बटन पर क्लिक करूँगा जैसे मैं send करूँगा ये फाइल उसके साथ शेयर हो जाएगी अभी ये फाइल शेयर हो रही है जब तक आप इसे चाहते तब तक उसके साथ ये शेयर रहेगी क्योंकि आपने इसे right click करने के बाद यहाँ पर share पर क्लिक करने के बाद उसके साथ शेयर की है यहाँ पर दिखाए दे रहे है आप नहीं चाहते शेयर करना भी लगता है कि नहीं नहीं इसका काम खतम हो गया तो आप इसे यहाँ पर क्लिक करके इसे remove भी कर सकते है और आप उसे owner भी बना सकते हैं अगर आपने उसे owner बना दिया यहां से तो वो file के साथ वो जो चही वो कर सकता है उस file को delete कर सकता है और यहां पर मैं इसे remove कर देता हूँ, मुझे owner नहीं बनाना है मुझे share भी नहीं करना है अगर आप इसके email में जाके देखोगे तो उसको एक email आया रहेगा कि यह particular person ने आपके साथ एक file share की है एक्जामपल के लिए यहां पर screen पर आप देख सकते हैं मैंने वह email ID login के और यहां पर दिखाए दे रहा item share with you Microsoft Excel chapters और यहां पर आप click करोगे तो इसमें यह दिखाए देगा hello kindly check this file लिख के आ रहा है कि उसको एक message गया है और यहां पर यह file भी उसको मिली है वह उसे open कर सकता है and edit करने के लिए भी allow किया गया है यहां पर सारे options आपको दिखाए दे रहे है मतलब वह particular person इस file के साथ जो करना चाहिए को कर सकता है क्योंकि edit option आपको पता चला कि उसके पास कैसे message जाता है जिसको आप file share करते हो यह तो बात आपको पता चल गई है लेकिन अगर मैं यहां से रिमू कर देता हूँ अधीस मैं आ यहां पारा रहा हूँ और Editor करके इहां पे option जो दिखाए दे रहा है यहां पर मैं झाुछ च्छिशे होँ अब मैंने इससे लिए जाई आप पर यहां पर मैं इससे सेव कर दूँँगा अब मैं यहां पर आ के अब मैं यहां पर 11 मेल को सब्सक्राइब दिखाए दे रहा है, मैं क्लिक कर रहा हो, यह शेर किया था, लेकिन अब नहीं एपन होगी, लेकिन ऐसे शेयर करऊंगा तो दुबारा उपन हो जाएगी उसके पास, तो फाइल आप शेयर कर सकते हैं, जब चैहिए मर जी जब चैहित तब आप उसे रीमूग यह एनि फाइल, गलत ना समझना दोस्तों, तो यह पे वो Google वैसे मेसेज देता है, मैंने आपको बता दिया बस तो फिल राल अभी मैंने फाइल शेयर करना पता है लेकिन आप उनके इमेल पर नहीं शेयर करना चाहते है आप उन्हें वाटसब पर शेयर करना चाहते है आप चाहते है वाटसब पर या फिर आप टेक्स मेसेज करना चाहते है लेकिन आप इसे ऐसा शेयर करना चाहते है कि उससे बस एमेल पर नी शेयर करना है, उसके आप मतलब अजाएमेल आईडी अपके पस उसका, आप उससे वर्टसप पे link शर्छी चाहते है इस फाईल का, तो आप इसे रैट क्लिक करिए, रैट करने के वढ़ गेट लिंक वाला options है इस पे click कीजिएगा जब आप यहाँ पे click करोगे तो यहाँ पे दिखिए फिर से option आ रहा है आपके बस यहाँ पे restricted आ रहा है पहले इसे copy करने के पहले restricted को हटाई और anyone with the link यह वाला click कीजिए अब anyone with the link करने के बाद आपको फिर से option आएगा कि anyone with the link क्या करेगा वो viewer रहेगा या फिर commenter रहेगा या editor रहेगा उसको आपको क्या करना है? viewer, editor or commenter मुझे editor तो नहीं देना है सब के लिए भाई क्योंकि यह link सब के साथ शेर कर रहा हूँ मैं viewer रखूँगा copy link viewer रहेगा फाईल को खाली देख सकता है editor तो पता है आपको क्या है so यहाँ पे मैंने इसे copy कर लिया और done करना है यहाँ इस link को मैंने copy कि done के अब मैं क्या करता हूँ कि अलग browser में इस link को open करता हूँ suppose यह वाला browser मेरा लग है Firefox browser है तो यहाँ पे मैं इस link को paste करूँगा और enter करूँगा अब आप देख पाएंगे कि यह वाली फाईल में ड्रेक लिए access कर रहा हूँ बिना किसी है ना jinjat कोई sign in कुछ नहीं पूछा मुझे कुछ भी नहीं है मैं इस file को यहाँ से download भी कर सकता हूँ यह देखे download बटन भी आ रहा है तो आप जिस किसी के भी साथ Google Drive की फाईल शेयर करना चाते है लेकिन आपके लिए उसे get link option करना पड़ेगा और anyone with the link यह आपको वाँ पे option रखना पड़ेगा और आपने यह फाईल अगर शेयर कर ली किसी के साथ लेकिन इसका update आगया इस फाईल का तो आप उसको update भी शेयर कर सकते है यह यह पे एक interesting option है manage version लेकि आपने यह Excel chapter शेयर किया लेकिन इस Excel chapters में यह पे Excel के मेरे chapters है और यह पे कुछ 10 chapters और बढ़ गए और फिर मुझे यहाँ पे दूसरी PDF अप्लोड करनी पड़ी इसकी जगह जैसी यहाँ पे मैं दूसरी PDF एड करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा इसे रैट क्लिक करूंगा और manage version में जाओंगा यह interesting option है इससे आपका पुराना वर्जन जो होता है वो तो रहेगा लेकिन वो आपके लिए रहेगा जिसके साथ आपने फाइल शेयर की उसको नया वर्जन मिलेगा याद रखिए सो यह manage version या फिर इसका use log hide करने के लिए भी करते है यह पुराना वर्जन जो यह hide हो जाएगा और नया वर्जन वो दिखाए देगा आपके सामने बस सो manage version में जाओ upload new version इस फाइल का नया वर्जन आ गया current version Microsoft Excel chapter upload new version मैं show all files में जाओँगा यहाँ देखिए मेरे पास यह है नया वर्जन जो इसमें थोड़ा सक करेक्शन था इस फाइल में तो यह मैंने बना लिया है तो यह दोनों फाइल में अलग-अलग changes मैं आपको फाइल दिखाऊंगा कि वह कैसे नया वर्जन आएगा अब मैं यहाँ पर open करता हूँ यहाँ पर यह नया वर्जन अपलोड हो रहा है और यह नया वर्जन अपलोड हो गया है close अब मैं आपको दिखाता हूँ, यह फाइल आपको यहाँ पर नाम वही दिखा दे रहा है अब Windows एफ्रेस करता हूँ और मेरे डाउनलोड में से यह फाइल में दोनों दिखाता हूँ तो यह दूसरी वाली फाइल है जो मैंने अभी अप्लोड की है उसके पर चाप्टरस 1 करके यह दिखा दे रहा है उस फाइल का नाम वही है बट आगे 1 लिखा गया है यहां पर ब्रैकेट में क्लिक करूंगा एंटर करूंगा और नीचे स्क्रोल करके आओंगा और नीचे आपको दिखाऊंगा क्या हो रहा है अब आप देख पाओगे यह अपडेट हो चुका है यह पुरानी फाइल नहीं उस लिंक पे जो लिंक हमने शेयर वाली रखी थी यह शेयर वाली लिंक है तो यहाँ आपको दो नहीं वर्जन मिल जाएंगे करन्ट वर्जन मिलेगा और पुराना वर्जन मिलेगा जो कि 30 दिन के लिए यहाँ रहेगा यहाँ से आप इसे की फॉर एवर भी कर सकते क्योंकि यह आप उपर दी है उन्होंने कि आप 30 देज के लिए पुराना वर्जन अपडेट करते रहते हैं और जो लिंक आपने अल्रेडी लोगों के साथ शेयर की है उसे दुबार आप शेयर नहीं करना चाहते है तो फिर आप इस अप्शन का इस्तमाल जरूर कीजी है यहाँ पे एक साथ अपकी धेर सारी फाइल रहती है और वो हीडन भी रहती है तो यहाँ पी यूसफुल ओप्शन है बहुत सारो लोगों को पता नहीं है तो इसलिए यह इदन टिप्स पे आप इस वडियो को लाइक जरू कर देना दोस्तो लाइक शेयर और कमेंड भी कर देना यार फ्री में है सब कुछ चीज़ है और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइ अगर आप यह गूगल डॉक्स में उपन करते हो तो यह एडिटेबल मोड में उपन हो जाती है यानि कि किसी भी पीडियाप फाइल को आप ड्रेक ली गूगल डॉक्स में उपन करके एडिट कर सकते है यहाँ पर मैं Excel for beginners की जगह Excel basic लिक देता हूँ Excel basic तो यहाँ पर देख और इस्तमाल कर गूगल डॉक्स का राइट तो फिलाल इसको मैं अभी क्लोज कर देता हूँ यहाँ आप आप देख सकते Microsoft Excel चाप्टर गूगल डॉक्स की एक फाइल बन गई है वह आटो सेव रहती है गूगल डॉक्स की जितनी भी डॉक्यमेंट है आपको सेव करनी की सबस्क्राइब और बैल आई को पर क्लिक करना साथ ही में अगर आपको मेरा टीचिंश पसंद है जो भी पढ़ा रहा आपको समझ में आरहाया आपको मजा आरहा है सीकने में वहीं और मजह लेने के लिए या इनी कि और सीखने आपको मेरा एप ज़िए चाहिए LearnMorePro.com नाम की एक वेबसाइट है और LearnMore नाम का आप है डिस्क्रिप्शन में आपने लिंक दे दोना एक दूसरे के साथ इंटर लिंक है आइसो सर्टिपिकेशन के साथ कोर्सेश वहाँ पे अवैलेबल है जो कि आप जाकर चेक कर सकते हैं बहुत ही कम रेट में गूग यहां पे जानेंगी कि अगर मैं PDF नहीं कोई इमेज अपलोड करता हूँ यह एक टिप्स इंटरिस्टिंग है निव में जाता हूँ मैं फाइल अपलोड में जा रहा हूँ और यहां पे शो औल फाइल में जा रहा हूँ अगें आइम गूंग टू सिलेक्ट डेक्टप फोल फेस्बू की प्यार कोई इंट्रेस्टिंग न्यूस है आपको पता है आजकल न्यूस क्यार होती है इसके बारे में जादा एक्समेशन देनी की ज़रत नहीं लेकिन मैं इसका जो टेक्स्ट है यह इमेज का मैं लेना चाहता हूँ मेरे वर्ड डॉक्युमेंट के अंदर मै इस फाइल को simply right click open with google doc करूँगा जो अभी मैंने किया तब pdf के साथ वही मैं इसके साथ करूँगा और result देखे क्या एगा वहाँ पे हिंदी करेक्टर है वो हिंदी करेक्टर यहाँ पे टाइप होके आएंगे google के अंदर नीचे स्क्रोल कीजिए यहाँ पे इमेज पहले द सकते है यह OCR काम करता है google का बहुत होचियार है यह OCR दोस्तो इसलिए इस OCR को जरा प्रैक्टिस करके देख लेना मतलब यूज करके देखना मतलब यह एक्चुली ऑप्टिकल केरेक्टर रेगनाईजेशन टूल होता है जो कि एक आर्टिफिशल इंटिलिजिएंसी माना अचली होगी कि राइट लिक करने के बाद यह प्रियू क्या होता है और ओपन वित में Google Docs क्या होता है और यह पर कनेक्ट वित और अधर आप होगरा है लेक्ट इस नन अफ और बिजनेस अभी फिलाल के लिए क्योंकि इतना आगे नहीं जाना है आमें फिलाल आमें यह पर आप माई ड्राइव में जाते हो या फिर आप रिसेंट फाइल में जाते हो कभी कभी रिसेंट फाइल में तो आपको यह पता नहीं कि यह रिसेंट फाइल कौन से फोल्डर में से कौन से फोल्डर में से तो आप यह राइट लिक करो शो फाइल लोकेशन करो वो फाइल कौ जैसे यह drive में, my files के अंदर जाना है फिर इस file को access करना है आपको यह directly my drive में इस file को access करना है बार बार access करना है यह file तो इसे right click करना है और क्या करना है इसे add shortcut to drive और shortcut कहा पर रखना है आपको drive पर ही रखना है या drive के अंदर कई पर और folder में रखना है तो आप रख सकते हैं मुझे drive में ही रखना है my drive add shortcut अब देखिए my drive पर मैं click करता हूँ यहाँ पर एक shortcut add हो गया इसे आप delete करेंगे तो कोई फरक नहीं पढ़ने वाला क्योंकि यह जो है यह shortcut है इस वाले फाइल का जैसे हम computer में shortcut बनाते हैं वैसे ही है तो यहाँ पर क्या होगा अगर मैं इस फाइल को यहाँ से access करना चाहता हूँ तो आपके IMP files, आपके फोटोग्राप से, परसनल फोटोग्राप से, फैमिली फोटोग्राप से तो वह आप अलग से रख सकता है अलग लग folder बना के and that will be very easy to access particular files from that folder तो यह organize करना बहुत अच्छा होता है आगे option दिया है Moodoo 2 इस फोल्डर नहीं रखने है तो आपका मन करा कि इस फोल्डर नहीं रखने है तो आप पे काम करो, पहले M.Dri2 एक और फोल्डर बना दो new folder अच्छा ही काम करते है हम लग यह पे एक फोल्डर ही अप्लोड कर देथे देखिए यहां पर folder upload करके भी option है यहां पर मैं click करता हूँ और desktop पर यह new files नाम का folder मैं बनाया है यह पूरा-पूरा folder जो है upload कर देखिए यह देखिए this will upload all files from new files folder only do this if you trust the site अगर आप उसके अंदर की जितनी भी file है उसको trust करते हो तो ही आप यहां पर पूरी upload कर लो और यहां पर दिखिए यहां पर सारी की सारी new files upload कर रहा है सारी की सारी new files folder के अंदर की file यहां पर upload हो चुकिए new files नाम का folder है अंदर जो भी files है totally यहां पर इसमें दिखाए देगी यह दिखाए दे रहा है अब यहां पर वीडुक अन्मैक्च न नाम की एक फाइल है जो मैं चाहता हूँ मेरे इस फोल्डर में my IMP files तो मैं in new files में यहां पर वीडुक अन्मैच रॉपर रे क्लिक क्लिक करूँगा, जैसे मैं मुवटो पे क्लिक करूँगा, मैं कहां पे इसे मुव करना चाहता हूँ? वो पूच रहे है कि इसे कहां पे मुव करना चाहते है ciao तो आपको यहां पे BAC BUTTON पे क्लिक करना होगा यह दिखाए देकारा है, BAC जिससे आपको, MY IMP Files यहां पे मिल गया आप इसे इस तरह से मुन कर सकतے है और Add to start अगर आप करें तो इस file को स्टार कर रहे हैं या यहानि कि यह file आप sindar file मिल जाएगी यहां पे start folder मेल रहstorm जितने भी start की हुई फाइल से वह सभी star files आपको यहां मिल जाती है वो आपको important file से ऐसा मान कर आपने वहाँ पे उसे start कर दिया है quickly access करने के लिए again यह option यूज होता है तो ऐसे मैंने डेर सारे option बताया है यहाँ पे फाइल को rename करना है तो आप फाइल का नाम बदल सकते हैं वो आपकी मर्जी है रिनेम कीजिये फाइल का नाम बदलिये और बस right click करके आगे है view details फाइल के बारे में पूरी details आपको मिल जाती है जैसे कि यहाँ पे right side में आप देख सकते है कि कौन कौन सी फाइल यह फाइल आपने कभी अपलोड की है क्या-क्या है अप्लोड की है जो कि बहुत ही useful है और वो सबसे पहले हम ने बता दिया इस फाइल का copy बनाना है so you can make a copy duplicate बनाना है इस फाइल को download करना है you can download from here इस फाइल को remove करना है तो अपने अगर इसे remove कर दिया तो यह permanently remove नहीं हो रहा है यह trash में हो गया है यह देखे फाइल move to bin यहां से आप undo कर सकते है undo button press करेंगे तो दुबार यह फाइल आ जाएगी इसमें भी undo है क्या बात है यहां पर undo चलता है वाला नहीं नानपटे कर वाला undo यहां पर undo रिडू तो यहां पर bin में जाओ और यह undo किया हुआ sorry I mean to say delete किया हुआ फाइल यह दिखाए देरे आपको right click कर और यहां से आप इसे restore कर रिस्टोर कर रिस्टोर क्या करना है आपको इसे restore right click और restore यह फाइल आपको आपिस मिल जाएगी आपके my imp files में तो delete भी कर सकते है restore भी कर सकते है rename भी कर सकते है और जो चाहिए वो कर सकते है मतलब बहुत सरी चीज़े आपके दी और यह मैंने explain की तो अभी आपको पता चला कि फाइल कैसे लोगों के साथ शेयर की जाती है डाउनलोड कैसी की जाती है लेकिन अगर आप चाहते कि मैं फाइल लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ तो उसको ड्रेकली वो डाउनलोड करके मिले उसको ड्राइव करके अलग साना मिले मतलब जैसे यह फाइल आपकर मैं लोगों के साथ शेयर करता हूँ तो वो ड्रेकली डाउनलोड हो जैसे उस लिंक पे लोगों के साथ शेयर करता हूँ अब मैं यहां पर आता हूँ नए वाले टैब में मैंने यहां पर पेस्ट कर दिया और एंटर कर दिया जैसे मैं एंटर करूंगा यह देखिए ओपनिंग वी लुक अप एंड मैच.exe यह क्या कर रहा है बेसिकली एकसल फाइल गूगल शीट में इस तरह से उपन कर रहा है मुझे डाउनलोड देना है उसे ड्रेक लिए डाउनलोड यह फाइल तो ऐसा नहीं चाहिए मुझे वरावर या फिर मैं कोई पर भी नए टैब में आता हूँ इस वाले टैब में आता हूँ तो ऐसा नहीं करना है आपको तो यहां पर क्या करना है मैं आपको बताता हूँ डाउनलोड डाउनलोड आपको ब्राउजर में सर्च करना क्या है देखिए मैं जूम करके यहां पर पता देता हूँ ब्राउजर में आपको सर्च करना है डाइरेक्ट डाउनलोड डाइरेक्ट डाउनलोड लिंक, ओके, यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं डाइरेक्ट डाउनलोड लिंक और यहाँ पर आ रहा है, देखिए sites.google.com Google Drive Direct Download Link Generator यहाँ पर आप क्लिक कीजिए, जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पर देखिए, enter your sharing URL और यहाँ पर create direct link यहाँ डाइरेक्ट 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 हो गया और छिंक करके चाहते पजिदिध करके, अलगे थायर कर लिया. यह बहुत के रिखिज बहुत करके द और क्लिनक करके और की कशson लिंक यह थी केया अब यहां पर जितने भी ओप्सष्ण स के टेम को बता है. यहां से भी आप उसे एकसेस कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है दूसरी चीज ऐसी कि अगर आपके साथ किसी ने Google Drive फाइल शेयर की और आपने Google Drive में उपन की तो शेयर वित मी में वो दिखाई देगी और यहांपे share button पे tap कर रहा हूं और share button पे मैं यहांपे वो email id टाइप कर रहा हूं जो email id हमारा है अभी और वो email id मैंने टाइप किया और यहांपे उसके साथ मैंने as a editor इस file को send कर दिया अब मैं यहां पे आता हूं तो share with मैं मैं बिक सकते कि मेरे पास वो फैल ड्रेक ली यहाँ पर दिखाए दे रहे हैं क्योंकि यहाँ पर किसी ने मेरे साथ यह फाइल Learn more pro करके जिनका email id Learn more pro है उन्होंने मेरे साथ यह फाइल शेयर की यह basically मेरा यह idea और यह मेरी website भी है Learn more pro.com यह भी मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पर देर सारी courses चल रहे है All courses section में जाकर आप देख सकते हैं देर सारी courses आपको यहाँ पर मिलेंगे सीखने के लिए अगर आप computer में master बनना चाहते हैं या फिर आप Excel में master बनना चाहते हैं computer hardware में master बनना चाहते हैं तो देर सारी courses उससे related हैं और कम पीज में यहां पे अवैलेबल है, अब जरू चेक कीजिएगा, अगर आप इंट्रेस्टेटेड है, तो इन कोर्स को इन्रॉल कीजिएगा, अटोमेटिक इन्रॉल्मेंट कोर्स है, मतलब जैसे आप पेमेंट करोगे, कोर्स आपके अपके अक्टिवेट हो जाएगा, या फिर Learn More App है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, दोनों एक दुसरे के साथ इंटर लिंक है, वो भी आप चेक कर सकते हैं, आप कुछ एडवांस सीखना चाते हैं, आप लाइप में कुछ बनना चाते हैं, तो ये कोर्स डेफिनिटली आपको कुछ बनाएंगे दोस्तों लेकिन सीखना ज़रूरी है, फिलाल तो आगे Google Drive सीखना ज़रूरी है, तो हम सीख रहते शेयर विद मी में, हमारे पास आती है, वो फाइल जो हमारे साथ लोग शेयर करते हैं, ये हमारे ड्राइव में स्टोर नहीं है, इसलिए इसका स्पेस यहां पे नहीं आता है, ये फा ये बात आपको याद रखना है, अब आपको Google Drive में डॉक्यमें बनाना या Google Drive में प्रेजंटेशन बनाना या Google Drive में गूगल शीट बनानी है, तो हम आएंगे My Drive में, जिस फोल्डर में बनाना है उस फोल्डर को हम सिलेक करेंगे, और यहां पे New में जाएंगे और यहां पे आप देखेंगे, आगे options हैं आपके बस क्या बनाना है, Google Docs, Google Sheet या Google Slide, जो भी आपको बनाना है, आप यहां पे क्लिक कर सकते है, आप PowerPoint के लिए Google Slide ही इस्तमाल कर सकते है, Excel के comparison में या पे Google Sheet है, और कापी अच्छा यह तूल है दोस्तों, क्योंकि Excel में जितने आपके अबर दिजाइन किया, मेरे LearnmorePro.com पे है, Google Docs पे मैं क्लिक करता हूं, यहां पे मैं आपको दिखा ता यह दिखें, Google Docs, Word की तरह similar आज आता है, और यहां पे डेर सारी चीज़िये आपको मिलती है, यहां पे जो फाइल आप बना होगे, यहां पे आपको आपको आप उस फायल को आप तूमारा दुबारा outcomes why work using a.pdf आप लगां जिसमें आपके Hindi text हमने convert कर लिया था OCR से, तो आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं, तो फाइल में जाओ, और यहाँ पे आपको डाउनलोड option मिलता है, और यहाँ पे PDF में आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं, या फिर आप इसे word document में, Microsoft word document में डाउनलोड करना चाहते हैं, आपको options मिल जाते हैं, और ऐसे डेर सारे word document के options आपे मिलेंगे, मैं special tutorial बनाने वाला हूँ, यह file, edit, view, insert वगेरा कैसे इस्तमाल किया जाता है, बिसिकली Google का जो docs है, उसे कैसे इस्तमाल किया जाता है, detail में में बताने वाला हूँ, Google sheets के ओपर तो already मैंने course ही बना दिया है, और Google PowerPoint यानि की Google slide कैसे use किया जाता है, उसका भी मैं कि Google Drive के कुछ shortcuts आपको पता होने चाहिए, तो आप setting में जाओगे, आपको setting तो पता होनी चाहिए, आपको setting तो पता होनी चाहिए, at the end, तो यह पर setting में आपको option दिया है, keyboard shortcuts, यह पर click कीजिए, और Google Drive के धेर, सारे shortcuts आपको मिल जाएंगे, जो कि अगर आपका Google Drive पे regular काम है, तो भई, उन shortcut को जैसे आपको left, right, down, down, ऊपर का नीचे का item select करना है, यानि फाइल सिलेक करना है, यानि फाइल सिलेक करना है, यह पर item में चलब मैं फाइल की बात कर रहा हूँ, गलतना समझना, j, k, l, h, ऐसा प्रेस कर सकते है, control, space, और x से आप select, deselect कर सकते है, या फिर shift, down arrow, shift, up arrow है न, extend selection के लिए, selection बड़ाने कम करने के लिए, तो यह सारी shortcut keys यहाँ पर दी है, अगर आप यह पर रखो के cursor, तो आपको पता चल जाएगा, shift, मैं down arrow प्रेस करता हो, तो यह देखिए, ऐसे selection, जैसे हम normally, selection के लिए करते है, तो यह सारी shortcut keys आपको एक साथ, setting में मिल जाती है, उसके अलाव यहाँ और एक option मिल रहा है, gate, backup and synchronize for windows, यहाँ पर अगर आप क्लिक करते हो, जैसे आप क्लिक करते हो, डाउनलोड ड्राइव for desktop option आजाता है, यहाँ पर अपना Google Drive डाउनलोड कर पाओगे अपने desktop के उपर, तो आप यहाँ पर डाउनलोड में रखना अब यहाँ पर डाउनलोड हो चुकी है, और मैं इसे क्लिक करके रन कर रहा हो दोस्तों, यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर एक टाब आपके सामने यह करना होगा उसे, और यहाँ पर वो बोल रहा है कि, add an application shortcut on your desktop, desktop पर पर अपर कर सकते है, करना है करना है तो चलो टी के पहले इंस्टॉल करके देख लेते हैं, अब मैं इसे इंस्टॉल कर रहा हूँ और यह Google Drive इंस्टॉल हो चुका है, क्या बात है, आप इसे close कर दीजिएगा, मैं Windows D करके minimize कर रहा हूँ, और desktop पर आपको दिखाता हो पही, चार फाइल के shortcut से यहाँ पर Slides, यहाँ पर आप PowerPoint एक्सेस कर सकते हैं, यह PowerPoint का Slides मतलब Google Slides, यहाँ पर Excel और देने आपर Docs, फिलाल तो Google Drive में हम जाते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, My Drive करके यहाँ पर आपको folder मिल जाएगा, और यहाँ वही फाइल सारी के सारी आपको एक्सेस होगी, जो आपन पर आप लोड की है, और यह synchronize होते रहेगा, जब आपका internet है, time to time synchronize होते रहेगा, दोस्तों, यह सारी बाते हो गई, Google Drive के बारे में, हमने जान लिया, कि Google Drive हम कैसे इस्तमाल कर सकते हैं, धर सारी चीज़े में यहाँ पर एक साथ एक वीडियो में बताने की कोशिश की है, त को मैं जो भी पढ़ा रहा हो समझ में आ रहा है, तो एक बार इसे भी समझ लो, यह कोर्स आपके काम के है, और Learn More App डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दी इसके लिए आपको, तो ज़रू चेकिज़े हमारे LearnMorePro.com वेबसाइट और फ्री में नोट्स पढ़ने के लिए, LearnMoreIndia.in और हमारे जितनी भी अलग अलग वेबसाइट आप है, वो सभी की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप ज़रूर चेक कर लेना, वो आपके लाइप में कुछ ना कुछ ज़रूर वाल्यू आड करेंगे, क्योंकि बहुत सारी चीज़े वापे प्री है, कुछ ची अब भी करके जाएगा, और हमारे जितने भी चैनल उनकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी हो ज़रूर चेक कर लेना, अगर आप इंट्रेस्ट लो और कुछ सीखने के लिए तो चैनल के लिंक ज़रूर चेक कर लेना, फिलाल आज की वीडियो में इतना ही, मिलते है अग